आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपको याद होगा कि पिसले लेक्शर में हम लोग ने लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में कम जाता कि लॉजिकल ऑपरेटर्स क्या होते हैं ये किस प्रकार से कार करते हैं और हमने उसके भिन भिन तरीके के जो ऑपरेशन्स हैं उनको आर्ट सौप्ट्वेर में करने की कोशिश करी थी आज के लेक्शर में हम इन ही लॉजिकल ऑप को आगे बढ़ाते हैं और इसके बारे में हमारे पास कुछ और सवाल है जिनके उत्तर जानने की कोशिच करते हैं जैसे उधारल के लिए अगर हम आपसे कहें कि आपके पास कोई एक वैरिबिल आता है उसके अंदर बहुत सारी वैल्यूज हैं लेकिन आपने वैल्यूज नही यह नहीं देखी हैं आप यह पता करना है कि यह वैरिबिल हमारा लौजिकल वैरिबिल है की नहीं है उसके बारे में कैसे पता किया जाए उसके अलावा इसी तरह के हमारे पासे चोटे-चोटे और भी कई ante फो आपरेशन हें जो हमारे लौजिकल अपरेशन में काम आते है तो आज हम उन्ही logical operations के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे और सबसे पहले हम आपको एक quick revision करवा देते हैं कि हमने किन-किन logical operators की बात करी थी क्योंकि उसकी basis से मुझे आपको आथ truth table के बारे में भी बताना है जिसके बारे में हमने पिछले lecture में बात करी थी तो आपने पिछले lecture में देखा था कि हम लोग ने कई सारे logical operators की बात करी थी उसमें से एक था greater than किसके लिए हमारा r में operator था greater than sign दूसरा हमारा था greater than or equal to किसके लिए हमारे पास r में symbol था greater than और साथ में equality sign उसके बात हमारा था as then इसका हमारा symbol था mathematics का जो हमारा as then का symbol होता है और less than or equal to के लिए हमारे पास less than और साथ में equality का sign लगाना होता है R software में और अगर हमको अपने logical equality की बात करनी है तो वहाँ पे हम equality sign को हम दो बा लगाते हैं और यहां से हमको यह पता चलता है कि कोई दो statement या दो कोई या कोई दो number आपस में exactly equal है के नहीं है अथा exactly बराबर है के नहीं है कैसे कि अगर हम कहें two equal to six यह तो गलत है actually two is not equal to six लेकिन अगर इसको हम logical में अगर हम लिखना चाहेंगे ऐसे कि अगर हम कहें six equal to six तो अगर हम कुछ को logical लिखना है तो हम ऐसे लिखेंगे six दो बार equality sign और six और उसी तरह से अगर हमारे पास operation है not equal to तो हमारा symbol होता है exclamation sign और साथ में equality sign और अगर negation करना है अथा नहीं तो हमारे पास sign होता है खाली exclamation sign का और इसके साथ में आप में यह भी पहाता कि यह जो true और false होते हैं यह आपके दो result words होते हैं जो हमारे logical constants होते हैं और साथ ही यह जो हमारा zero होता है zero को हम false की तरह मानते हैं और जो भी हमारे non zero numbers होते हैं उनको हम true की तरह मानते हैं और साथ ही आपने दो और logical operators पखेते और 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 operators में अर्थात और का मतलब है and और जो हमारा और operator है इसका अथ्वा तो and और अथ्वा के जो आपने operator पखेते हैं उसमें आपके पास दो option थे कि आप उन symbols को एक बार इस्तमाल करिए या आप उनको दो बार इस्तमाल करिए तो उसमें आपने देखा था कि जैसे यह जो sign exclamation का यह तो हो गया logical not लेकिन अग का और का उसका कारे करता है और जब हम एक ही and का operator लगाते हैं तो वह हमारा element wise operation करता है इसका मतलब क्या है कि जो भी हमारे data vector में जितनी भी values हैं उनको सारी सारी values को एक के बाद एक उसके उपर logical operation करता जाएगा और अगर हम double and operator लगा देंगे तो यह भी हमारा logical and होता है लेक or operator होते है और का मत्ब अथवा इसमें से हमारे पास दो option है की जो हमारा or का symbol होता है वो होता है vertical line तो हम एक ही vertical line को लें यह हम double vertical line को लें तो जब हम एक ही vertical line को लेते हैं यह हम single or operator को यूज़़ए करते हैं तो यहमारा element wise कार करता है और यह हमारी data vector में एंधनी भी values होती jestem inherent value data vector के जो पहला number है खखाली उसके ओपर कारी करता है, उसके अलावा हमने यह भी पहाता है कि अगर हमारे पाथ 2 statement या दो number है x और y और है उसमे इसे दिखना है कि either x और y उसके लिए हमारा operator होता है XOR कि उसके अलावा अगर मुझ को यह दिखना है की कोई हमारा statement या number हमारा सही है कि नहीं है तो इसके लिए हमारा command होता है is true is और true जिसमें is हमारा lowercase alphabet में है और true हमारा upper case alphabet में है तो यह देखता है कि parenthesis के अंदर जो भी हमारे statement लिखा हुआ है yes ऌзд क्या ये true है और उसे परकार से जो हमार plays इस FALSE के बारे में में आप ने समझ लिया है कि ये हमारे result words होते हैं आब हम इसमें से आगे बगते हैं और जड़ बहुत को चुर्थ टेबिल के बारे में आपको याद होगा कि पिशले लेक्षर में में हम अपने कोई operation करते थे उसमें से हम आपको कई बार कहते थे कि अगर हमारे पास दो statement हैं और पहले statement का अगर उत्तर आ रहा है true और दूसरे statement का उत्तर भी आ रहा है true तो हम कहते थे अगर हम and operator use कर रहे हैं तो हम कहते थे true and true is true और उसी तरह से अगर हम और operator use करते हैं तो हम कहते ह हमारा है true तो अगर हम अपना operator यूज करते हैं x and y तो उसमें हम करते हैं कि false and true is false और अगर हम अथ्वा का operator करते हैं और तो false or true is true तो इस तरह के हम कई सारे operation करते थ सह और आपको बार बार यह कहते थी कि जब भी हम इसको कभी truth टेबल आपको समझाएंगे तब हम इन operation को समझाएंगे तो आज हम सबसे पहले है truth table की बाग करते हैं truth table के अंदर हमारे जो true और false के जो हमारे operation होते हैं and या और उसके बारे में बात करी जाती है तो अगर हम माली यहां पे अपने कोई दो statement ले ले statement one और statement two और statement one को हमने दिखा दिया x से और statement y को दिखा दिया है y से तो statement one हमारा है x और statement two हमारा है y अब हमने इन दोनों statement के उपर operation किया जो अपना operator लगाया तो अगर हमने and operator लगाया है तो इसका होता है कि x and y तो इसका outcome क्या आएगा और अगर हमने अपना operator लगाया है x और y बना x अथवा y फिर उसमें आपका outcome क्या आएगा तो यहाँ पर यह जो table है इन ही सारे combination को दिखाने की कोशिश करती है जैसे कि अगर हम आप से कहें कि आपके दो statement है x और y जिसमें से x का हमारा outcome आता है true और y का भी outcome हमारा आता है true तो अगर आपका operation है x and y तो उसका भी जो outcome होगा वो true ही आएगा और अगर आपका operation है x और y तो आपका true and true का जो भी outcome होगा वो आपका true आएगा उसी प्रकार से अगर हम एक और condition लेते हैं जहाँ पर statement 1 का हमारा outcome आया है true और statement 2 का हमारा outcome आया है false और अगर हम यहाँ पर x and y अथार तो statement 1 and statement 2 इनको operate करते हैं तो true और false का जो and operator का outcome हमारा false आएगा और अगर हम यहाँ पर और operator यूज करते हैं अर्थार x और y तो इसका outcome हमारा true आएगा उसी तरीके से इसी का हमारे पांग उल्टा भी हो सकता है कि अगर जो हमारा x हमारा है false और y हमारा है true और हम अपना operation करते हैं x and y तो x and y का जो हमारा outcome आएगा वो हमारा होगा false और x और y का जो outcome आएगा वो हमारा होगा true और उसी प्रकार से अगर हमारे पास statement 1 और statement 2 दोनों के उत्तर आते हैं false और अगर हम अपना operation करते हैं x and y तो उसका उत्तर आएगा false और अगर हम operation करते हैं x और y तो हमारा उत्तर तो X and Y और X और Y दोनों के केसे में हमारा यहां पर फॉल्स आएगा तो देखिए यह हमारे नियम होते हैं जिनके द्वारा हमारे यह true और false के operations होते हैं जब हम उनको and या और के द्वारा combine करने की कोशिश करते हैं तो देखिए इन ही चीज़ों को हम आपको जरा से यहां पर आर software के माधियम से करके यह दिखाना चाहेंगे की आर के अंदर इनका outcome किस प्रकार से आता है तो अधारा के लिए हम यहां पर दो variable लेते हैं X और Y और X की value हमने ले लिए true capital T R U E और Y की value म जो हमारे logical operators है अब आप अगर यहां पर देखने की कोशिश करेंगे तो हम जैसी यहां पर करते हैं X and Y तो इसका उत्तर हमारा आ जाता है false और जैसी हम करते हैं X और Y तो हमारे इसका उत्तर आ जाता है true आप इसको अगर यहां से देखने की कोशिश करिए अगर तो तो देखिए यह वाला operation हो रहा है, तो देखिए इसमें से जो आपका x and y false है और x और y आपका true है, तो देखिए वही चीज यहाँ पर आपकी आगई, तो आपने देखा कि जो भी true and false को जब भी हम combine करने के कोशिश करते हैं, तो उनका outcome इसी truth table के outcomes के द्वारा ही control होता है, और चुकि x हमने लिया हुआ यहाँ पर true, तो अगर हम करते हैं negation of x, जो x है वैसा ना हो, इसका मतलब क्या हो जाएगा true का, उल्टा, false, तो देखिए यहाँ पर आपका उतर आजाएगा false, और यही आपका screen shot भी है, तो चलिए इनको हम करने के पहले आपको दिर्गारा से हम किजों को R software में करके दिखा देते हैं, तो देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया x को ले लिया true, और y को मैंने ले लिया false, आप यहाँ पर देखिए हमारा क्या हो गया, x and y, देखिए क्या हो गया, false, और अगर हम करते हैं x और y, तो देखिए हमारा क्या हो गया, true, और अगर हम यहां पर negation of x करते हैं, x हमारा है true, to negation of x false हो गया, और अगर हम negation of y करते हैं, to y हमारा है false, to negation of y हमारे हमारे तो ज़ेगा true, तो दिखिए यह बहुत ही आसान से operation है, खास बात यह है कि आपको समझ ला है कि इनके अंदर क्या होता है, अब हम आपको यहां पर एक उधारण और लेते हैं और इस उधारण के द्वारा हम आपको यह दिखाने की कोशिश करते हैं, कि आप अगर कोई भी अपना logical operation करते हैं, उस operation का जो outcome है, वह भी logical होता है, लेकिन आपको अपने outcome को cross check करना है, कि वह जो outcome है, उसका behavior कैसा है, वह logical है कि नहीं, तो उसको cross check करने के लिए हम क्या करते हैं, हमारे पास एक command होता है, is.logical, और फिर हम parenthesis में अपना जो भी variable है, उसको दे देते हैं, तो इसका जो भी outcome होगा, logical का दो ही option है, या तो true या false, यह बुझको बता देगा कि वह variable logical है कि नहीं, अगर उतराता है true, इसका मतलब है कि जो variable का outcome है, वो logical है, और अगर उतराता है false, इसका मतलब है कि हमारा outcome का जो variable है, वो हमारा logical नहीं है, तो चली हम यहाँ पर कई सारोधारग लेते हैं और आपको यह भिन-भिन करीगे कि logical operation करके दिखाते हैं और साथ में हम उनका outcome भी cross check करते हैं, तो यहाँ पर मैंने एक value ले लिए x equal to 5 और अब हमने एक अपना operation किया जहां पर हम यह दिखना चाहते हैं कि x greater than 2, अर्थाथ 5 greater than 2 और इसका जो भी outcome है, उसको मैंने एक logical 1 variable के अंदर store कर दिया है तो यह जो logical 1 variable क्या आपका हो गया, इसकी value आजाएगी true और अब आप यहाँ पर cross check करिए, अगर कि is.logical और parenthesis में लिखी logical 1 अर्थाथ आप यह देखना चाहते हैं कि logical 1 variable के अंदर में जो outcome है, वो हमारा logical है कि नहीं है तो उत्तर यहाँ पर आ जाता है true उसी प्रकार से आप अगर यहाँ पर एक और operation लिजिए और यहाँ पर आप लिजिए x is less than 10 अर्था 5 is less than 10 अर्था 5 हमारा क्या 10 से छोटा है और इसका जो भी outcome है आप उसको एक logical 2 के variable में आप store कर दिजिए और logical 2 की value आजाएगी true अब हम यह देखना चाहते हैं कि logical 2 के अंदर जो भी हमारा variable stored है वो हमारा logical है की नहीं है तो हमने यहाँ पर command use किया is.logical और parenthesis में लिख दिया logical 2 और enter किया तो आपको मिल जाएगा उत्तर true अर्थार logical 2 के अंदर जो भी हमारा variable है वो हमारा एक logical variable है उसी प्रकार से हमने एक यहाँ पर variable लिया x not equal to 5 तो यहाँ पर क्या हो गया 5 not equal to 5 अब इसका जो भी outcome है इसको आपने logical 3 नाम के variable के अंदर restore कर दिया अब लॉजिकल 3 का जब outcome आपने देखा तो यह आ गया फॉल भाई पांस तो पांस के बराबर नहीं है ना अब आप यह देखना चाहते हैं कि यह जो लॉजिकल 3 है क्या यह हमारा logical variable है आपने देखा इस.logical और parenthesis में लिख दिया आपने logical देखिए इसका उत्तर क्या गया true अब आपको यहां फी यह ध्यान देना है आपको अभी ऐसी गलती मत करिए गया कि यहां पे true है तो यहां भी true आ गया यहां पे true है तो यहां भी true आ गया तो इसी लिए मैं आपको यह दिखाए कि यहां पे false अगर है और यहां पे true है तो यह हमारे अलग-अलग operation की बात कर है जो हमारा variable का उत्तर है यह तो true और false हो सकता है लेकिन यह जो इस.logical operation यह खाली यह check कर रहा है कि जो उसका उत्तर छिपा हुआ है उस variable के अंदर वो logical है कि नहीं है और यह इसका एक screenshot है आपको मैं R software में करके दिखाऊंगा तो तो आप इसको cross check कर सकते हैं और उसी तरह के से हम हम एक और variable लेते हैं और यहां पे हम एक variable को 2 से multiply करते हैं 2 into x is greater than 11 और यहां पे x के value हमने क्या लिए है 5 अब इसका देखे जो भी outcome आता है उठके आएगा 2 into 5 जैसे 10 क्या 11 से जादा है उत्तर है false इसका जो उत्तर false है यह logical 4 variable के अंदर store हो जाएगा और जब आप देखेंगे is.logical और इसमें देखेंगे कि logical 4 नामकर variable क्या है logical है कि नहीं है उत्तर है yes यह हमारा एक logical variable है क्यों इसकी value है false उसी तरीके से अगर हम एक और operation ने 3 into x is smaller than 20 अथा 3 x मतलब 3 into 5 की जो value होगी क्या वो 20 से छोटी है और इसका outcome हमने देखा कि इसका value आएगी 15 क्या 20 से छोटा है उत्तर है yes अथा true अब देखेंगे कि यह जो outcome आया है यह क्या logical है उत्तर है कि yes हाँ यह हमारा एक logical variable है और देखेंगे यह हमारा इसका outcome दिया हुआ है clear तो इस operation को पहले हम आपको R software में करके दिखा रहते हैं और फिर हम आपको इसमें से बाकी यह करके दिखाते हैं कि इसमें से कैसे कार करेंगे तो देखेंगे x के value मैंने यहाँ पर ले लिए 5 और मैंने एक यहाँ पर variable ले लिया say logical मैंने इसका नाम खाली logical कर दिया और मैंने यहाँ पर variable ले लिया x greater than 5 और say x greater than 10 इसका देखेंगे जो भी उत्तर आएगा वो क्या आएगा false क्योंकि 5 तो 10 से घड़ा नहीं है हम चेक करते हैं कि यह जो logical हमारा variable आया है यह हमारा क्या है तो is.logical और bracket में मैंने तिक दिया logical अर्था जो हमारा variable है तो क्या गया true अर्था जो false जो variable है यह भी तो हमारा एक logical variable है और इसी में अब हमने logical को change कर दिया और हमने कर दिया x less than 10 और यहां पर हमने इसका जब outcome देखा तो यह आगया true और जब हमने देखा कि क्या यह हमारा logical variable है तो उत्तर आगया true और इसी प्रकार से हमने अगर यहां पर एक और operation लिया कि x की value मैंने लेली 5 और logical को हमने define किया 2 into x less than 10 यह हम इसको 2 less than 2 into x less than suppose कर देते हैं हम अंदरा को देखें क्या आता है और इसी में अगर हम यहां पर change कर दें कि 2 into x is greater than 15 तो देखिए इसका outcome क्या आता है false और false को आप अगर चेक करेंगे क्या यह logical variable है तो उत्तर आता है हां यह एक हमारा logical variable है और इसी में आप अगर हम आपको एक और operation करके दिखा दें कि आपने अगर logical को कर दिया say not equal to 15 2 x is not equal to 15 अब देखिए इसका जो हमारा outcome है यह हमारा हो गया true और जब अगर हम देखते हैं यहां पर क्या यह हमारा logical variable है उतर आता है यहां यह तो logical तो हई है तो आपने देखा कि in operations को करना बहुत ही आसान काम है और अब हम आपको कुछ और उधारा देते हैं जो बहुत ही obvious है लेकिन आपको शैद इस logical operator को समझने में वह आपी साहता करेंगे एक हम ने उधारे लिया 8 greater than 7 अर्थाओ क्या 8 साथ से बढ़ा है उतर है true फिर हमने एक उधारे लिया क्या 7 हमारा 5 से छोटा है उतर है नहीं अर्थाओ false फिर हमने का क्या 7 साथ से जादा है बड़ा है उत्तर आता है false तो हई है और अब हमने कहा कि क्या 7 greater than or equal to 7 है उत्तर आता है हाँ greater than नहीं लेकिन बराबर तो हई है उत्तर आ गया true फिर उसके बाद हो गया हमने एक और example लिया 8 less than 8 क्या 8 8 से छोटा है नहीं उत्तर आ गया false फिर हमने कहा 8 less than or equal to 8 क्या 8 8 से छोटा या बराबर है उत्तर आता है true और ठीक है 8 8 से छोटा तो नहीं लेकिन बराबर तो हई है तो आपने देखा कि जो चीजें आपको बहुत थी आसानी से दिखाई परे थी उनका जो उत्तर भी लाजिकल उसी प्रकार से आ रहा है उसी प् बराबर नहीं और यहां पर हमने का नाइन इसए कोलिकोल इसनवाल किया है उतर आता है, हाँ, 7 तो 7 के बराबर ही है, फिर हमने का क्या 7 8 के बराबर है, ऐसा तो हो नहीं सकता, यह तो गलत है, तो उतर आ गया, false, फिर हमने एक variable या x, जिसकी value मैंने दे दी true, अब जब हमने यहाँ पे किया negation of x, तो true का उल्टा क्या होता है, false, तो देखिए, आपका उतर ही है, false आ गया, तो चलिए, इस operation को पहले हम आपको R software में करके दिखा देए, और उसके बाद हम आगे बगते हैं, आपने देखा यहाँ पे, इमने कहा, 9 less than 8, false, फिर हमने कर दिया, 9 greater than 8, true, 9 is greater than 9, false, आपने कर दिया, 9 is greater than or equal to 9, true, हमने कर दिया, 7 less than 7, false, आपम देखिए, 7 is less than equal to 7, देखिए, यहाँ पे क्या होगा, अरे यह तो गलत होगया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे आपने equal to sign पहले लगा दिया, इसका तो correct symbol तो यह था ना, देखिए, यह आपने का 7 is less than or equal to 7, उतरा गया, हाँ, यह सही है, right, तो उसी प्रकार से आप बाकी भी operation को करके देख सकते हैं, कि यह आपको बहुत ही आसानी से आपको जवाब दे देते हैं, और अब हम यहाँ पर एक और operation की बात करते हैं, हमने अभी तक आपको जितने भी अधारा लिए हैं, उसमें हमने इसकेलर लिया हुआ है, दोनों वैल्यू जिनको हम कंपेर कर रहे हैं, वो हमारी सकेलर हैं, जैसे 5 is smaller than 6, और 6 greater than 7 इत्यादी, अब हम आपको यहाँ पर दो डेटा वेक्टर लेते हैं, अब हमने यहाँ पर दो डेटा वेक्टर लिए है, x और y, और x में 3 value है, 1, 2, 3, और y में हमारी 3 values है, 4, 5, 6, अब अगर हम माल लिजे, x को अगर हम यहाँ पर लिख ले, y को यहाँ पर लिख ले, 1, 2, 3, और यहाँ पर हम कर दे, 4, 5, 6, तो अब हम यहाँ पर लिखते हैं, आर कंसोल पर x greater than y, त इसका देखी उतर आता है ऐसा, false, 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 इसमें पता है क्या हो रहा है, यह जो सारे के सारे operations, यह हमारे दोनों वेक्टर की जो respective positions पर values लिखी हैं, उनके उपर operate कर रहे हैं, अर्थात, जब हमने कहा x greater than y, तो इसने x की जो पहली position पर number था 1, इसको उसने 4 से compare किया, जो हमारा y vector की पहली position पर है, फिर उसने x और y vector में दूसरी position पर जो number लिखे हैं, उनके उपर operation किया, और फिर उसने x और y में जो third position पर number लिखे हैं, उनके उपर operation किया, तो जैसी हमने का x greater than y, तो उसमें से 1 को इसने 4 से compare किया, 1 greater than 4, 2 को 5 से compare किया, 2 greater than 5, और 3 को 6 से compare किया, 3 greater than 6, और यह जो पहला outcome आया हमारा false का यह हमारा outcome है 1 greater than 4 operation का जो दूसरा हमारा operation है यह हमारा 2 greater than 5 operation का outcome है और यह जो हमारा third false है जो हमारा third number पे लिखा हुआ है यह हमारा 3 greater than 6 के operation का outcome है इसके बाद में आप अगर इनी operation को अगर आप change करने की कोशिश करते हैं जैसे कि अगर हम यहाँ पर कर दें x smaller than y, तो क्या होगा, यह जो यहाँ पर x और y की value लिखी हैं, यह इसमें corresponding values हैं, वो आपके less than sign के साथ में comparison होगा, जैसे कि अगर हम यहाँ पर x less than y करने पर आपके पास जो पहला position आता है true, यह आपका 1 less than 4 के operation का outcome है, जो दूसरा है true यह वाला, 2 less than 5 के operation का outcome है, और यह जो लिखा हुआ है true, यह हमारे 3 less than 6 operation का outcome है, उसी प्रकार से अगर आप यहाँ पर लिखते हैं, x is not equal to y, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर 1 is not equal to 4, 2 is not equal to 5, और 3 is not equal to 6, यह हमारा operation हो जाएगा, और जो यहाँ पर हमारे पास यह तीन operations, तीन values आईएं, operation करने के बाद में, तो जो पहला true है, यह हमारा 1 not equal to 4 का outcome है, दूसरा true हमारा 2 is not equal to 5 का operation का outcome है, और जो थर्ड हमारा true है, यह हमारा 3 not equal to 6 का outcome का outcome है, उसी प्रकार से अगर हम यहाँ पे, अगर हम equality sign की बात करते हैं, और हम यहाँ पे कहते हैं, x is exactly equal to y, तो यहाँ पे हमारा 1 is equal to 4, 2 is equal to 5, और 3 is equal to 6, यह तीन operation हमारे हैं, यह हो जाएंगे, और यह जो हमारा पहला false आया है, यह हमारा 1 is equal to 4 का outcome है, दूसरा false हमारा है, यह हमार 2 is equal to 5 के operation का outcome है, और जो हमारा यह third false है, यह हमारा 3 is equal to 6 के operation का outcome है, तो इस प्रकार से आपने देखा कि जब भी कभी हम data vectors के बारे में operation करते हैं, तो जो भी data vectors की respective position पर हमारे element होते हैं, उसके उपर हमारे यह सारे-सारे operation हो जाते हैं, तो चलिए हम इनको जरा एकबार पहले आपको R software में करके देखा दे, और फिर हम अपने अंतेम slide की बात करेंगे, तो जैसे देखी मैने यहाँ पे लेलिया, c is equal to 1, 2, 3, और y पर मैने लेलिया, c 4, 5, 6, तो अब जैसी आप करते हो, x is less than y, तो देखे, true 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 हो गया, आपने कर दिया, x greater than y, तो देखी यह false false हो गया, आपने कर दिया, x is equal to y, तो देखी यह हो गया, false false false, आपने कर दिया, x is not equal to y, तो देखे, ऐसे हो गया, right, इसी तरह से आप इन operation को बहुत आसानी से आप कर सकते हैं, और जो आपको इस तरह का conclusion देते हैं, इसके बाद हम आपको एक, इस logical operator का जो अंतिम syntax है, उसके बारे में बात करते हैं, आपको यह पता करना है कि कोई हमारे statement का जो outcome है, यह हमारा true है कि false है, उसको कैसे किया जाए, उसके लिए हमारे command is true, इसमें से आप देखेंगे कि जो is है, यह आपका lower case alphabets में है, और जो true लिखा हुआ है, यह आपका uppercase alphabets में है, तो अगर हमको यह चेक करना है कि क्या 8 6 से छोटा है, तो हमने लिख दिया is true 8 less than 6, तो देखें इसका उत्तर हमारे क्या गया, false, right, उसी प्रकार से हमने यहाँ पर कर दिया is 8 greater than 6, क्या statement सही है, तो हमने कर दिया is true 8 greater than 6, तो यह उत्तर आगया हमारा true, कोई शू नहीं है, यहाँ पर कोई दिक्कत है, उसी प्रकार से हमारे पास इस false भी होता है, अर्थात अगर मुझे यह करना है कि कोई statement हमारा है की नहीं है, इसका भी command देखिए ऐसा ही है, is हमारा lowercase alphabets में है, और जो हमारा false हमारा capital alphabets में लिखा हुआ है, F-A-L-S-E, अब अगर माली मुझे यहाँ पर क्रॉस्ट करना है कि क्या पांच आर्च से छोटा है, तो हमने कर दिया, इस false, 5 less than 8, अब इसका देखिए और कम आ गया false, यह कैसे हो गया, पांच तो आर्च से छोटा होता है, तो यह false क्यों आ गया, अब ज़रा कमजीए, आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए इस operation में आप आपने क्या किया, आपने कहा, पांच आर्च से क्या छोटा है, आपका उत्तर आया, यह, हाँ, छोटा है, अथात, true, और उसके बाद आपका क्या है, is this false, क्या यह statement गलत है, आपने तो यह पूशा है, तो इसने का, नहीं, आप गलत हो, और इसलिए इसने आपको यहां पर उत्तर दे दिया, false, और यही false देखिए, आपको यहां पर दिया हुआ है, तो आपने जिस प्रकार का सवाल पूचा है, उसने आपको उसी प्रकार का जवाब दिया है, यह आपको ध्यार में रखना है, उसी प्रकार से अगर हम यह पता करना चाहते हैं, कि क्या पांच आर् दिया, is false, 5 greater than 8, अब जड़ा, इसको समझेए, इसमें क्या हो रहा है, 5 is greater than 8, क्या यह कही है, no, this is false, लेकिन आपका उत्तर यहां पर आ रहा है, true, यह कौन से स्कवाल का जवाब यह बोल रहा है, true, तो आपका सवाल है, is false, अर्थाट जो यह उत्तर आया है, is this false, आपने का हाँ, यह false है, और इसलिए आपने जो कहा है, हाँ, यह आपका convert हो गया, true में, और इसने आपको उत्तर यहां पर दे दिया, true, तो यह true यहां पर आया है, और आप देखेंगे कि इस बात को समझना आपके लिए, बहुत आवश्यक है कि यह software में करके दिखाते हैं, तो यह कि आपको confidence आजाना चाहिए, हमने का, is to 8 less than 6, false, उसी तरह से आपने का, is to 8 greater than 6, तो पहले बाले में, आपने का हाता कि, क्या 8 6 से चोटा है, और अब आप कहा हो, क्या 8 6 से ज्यादा है, पहले में, आपने का कि, is 8 less than 6, और दूसमें में बोल तरह आएगा, true, और उसी तरीके से आप अगर यहाँ पे false की बात करिये, is false 8 greater than 6, true, और अगर आप अगर बात करिये की, is false 8 greater than 6, तो तो उसी पकार से आप ही हमारे भिन-भिन तरीके के जो भी हमारे logical operators हैं, आप उनको यहाँ पे इस्तिमाल कर सकते हैं, और इस lecture में हम यहाँ पे रुकते हैं, और मैंने आपको इस lecture और पिसले lecture में जो भी हमारे logical operators होते हैं, उनके हमारे भिन-भिन तरीके के जो भी operations होते हैं, उनके बादे में बताने की कोशिश करी है, अब एक शीज़ आपको ध्यान रखनी है, मैंने यहाँ पे हर example में दो-दो variable लिए हैं, मैंने दो-दो statement लिए हैं, लेकिन आप इन statement की संख्याद दो से जादा भी कर सकते हैं, हमने यहाँ पे एक समय में and या और की बात करी हैं, लेकिन आप and or operators को दोनों को आप एक साथ combine भी कर सकते हो, आप कोई statement ऐसे लिए सकते हो कि x greater than 8 and y greater than 9 and z say less than 7, या आप ऐसे भी कर सकते हो, x greater than 8 and y greater than 9 or z less than 10 इते हादी, आप इसा के combination भी कर सकते हो, लेकिन इन सब चीचों को समर्जने के लिए आपको फोल से प्राक्तिस करना पडेगा, आप छोटे-छोटे उदार लिए कीजिए, उनके outcome अपने हाथ से निकालने की कोशिश करिए, और फिर देखे कि जो outcome आप की कमस के साब से आ रहा है, क्या वही outcome हमारा R software के अंदर भी आ रहा है, और जैसे आपका outcome और R का software का outcome अगर मिल जाएगा, मिल खा जाएगा, इसका मतलब कि आपका concept सही है, और आप य जादा statement में and या और लेंगे, उनका जो नियम होगा, वो जो truth table के outcome है, उनहीं के अनुसार तो चलेगा, तो आप इन सभी चीजों के practice करने के कोशिश करिए, और हम आपको अगले turn पर फिर और किसी topic के साथ में मिलने आएंगे, तब तक के लिए, गुडबाए. आपको के मिलने आपको केशोरे, प्यूवकर के लिए.